हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे Class 9 Hindi Kritika भाग फर्स्ट से चैप्टर 3 के कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्नों के उत्तर, जिसका शीर्षक है Reedh Ki Haddi. इस चैप्टर का पहला प्रश्न है, रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद बात बात पर एक हमारा जमाना था कहकर अपने समय की तुलना वर्तमान समय से करते हैं। इस प्रकार की तुलना करना कहाँ तक तर्कसंगत है? देखिए, तो इसका आंसर है रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद दोनों पुराने जमाने के बुजुर्ग हैं। दोनों को वर्तमान जमाने की तुलना में अपना जमाना याद आता है। ये यादें स्वाभाविक हैं। इन यादों के लिए उन्होंने प्रयत्न नहीं करना पड़ता, ये अपने आप मन में आती हैं, परंतु इन तुलनाओं को दूसरों के सामने प्रकट करके उन्हें नीचा दिखाना गलत है। यह तर्कसंगत नहीं है। ऐसा करने से बुजुर्ग लोग अपने हाथों में ऐसा हथियार ले लेते हैं जिसके काट वर्तमान पीढ़ी के पास नहीं होती। यूं भी हर जमाने की अपनी स्थितियां होती हैं। जमाना बदलता है तो उसमें कुछ कमियां के साथ साथ कुछ सुधार भी आते हैं, परंतु बुजुर्ग लोग प्राय अपने पक्ष में एक तरफा अनुभव सुनाते हैं जो कि तर्कसंगत नहीं है। यह मनोरंजन के लिए भी तो ठीक है, किंतु इसका कोई महत्व नहीं है। सेकंड प्रश्न है, रामस्वरूप का अपनी बेटी को उच्च शिक्षा दिलवाना और विवाह के लिए छिपाना, ये विरोधाभास उनकी किस व्यवस्था को उजागर करता है? तो इसका आंसर है, रामस्वरूप एक आजाद पसंद व्यक्ति थे। उनके अनुसार स्त्री शिक्षा में कोई बुराई नहीं, बल्कि उनके विकास के लिए आवश्यक है। यही कारण था कि उन्होंने अपनी पुत्री को विकास के सारे रास्ते दिए, जिसके कारणवश उनकी पुत्री बीए कर सकी। वो गुणी भी थी, संगीत, शिक्षा, सिलाई कढ़ाई में भी निपुण थी। यह बातें रामस्वरूप के खुले विचारों की ओर इशारा करते हैं। परंतु विडंबना देखिए कि उन्होंने वहां उन्मुक्त भाव से अपनी पुत्री को शिक्षा दी थी। वही समाज की संकुचित मानसिकता के कारण अपनी पुत्री के विवाह के लिए उसकी शिक्षा को छुपाना चाह रहे थे। यह एक मजबूत पिता की ओर इशारा करता है जो समाज की दकियानुसी सोच को आगे झुकने पर विवश हो जाते हैं।
थर्ड प्रश्न है, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप जी उमा से जिस प्रकार के व्यवहार की उपेक्षा कर रहे थे, ये उचित क्यों नहीं है? इसका आंसर, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप जी अपनी बेटी से ये अपेक्षा करते हैं कि वो सज धज कर सुंदर रूप में पेश आए। इसके लिए वो पाउडर आदि बनावटी साधनों का उपयोग करे। वो आने वाले मेहमानों के सामने ढंग से बात करे, अपनी व्यवहार कुशलता से उनका दिल जीत ले, उसमें जो जो गुण है उन्हें ठीक तरह प्रकट करे ताकि वो होने वाले पति और ससुर को पसंद आए। वो उसे कम पढ़ी लिखी लड़की के रूप में भी पेश करना चाहते हैं। रामस्वरूप जी का व्यवहार ढोंग और दिखावे को बढ़ावा देता है। ये झूठ पर आधारित है। बीए पढ़ी लिखी होकर भी उसे मैट्रिक बताना सरासर धोखा है। ऐसी ठगी पर खड़े रिश्ते कभी टिकाऊ नहीं होते। इसी प्रकार पाउडर लगाकर सुंदर दिखना भी धोखे में रखने जैसा है। रामस्वरूप के व्यवहार को हम उचित नहीं कह सकते। फोर प्रश्न है, गोपाल प्रसाद विवाह को बिजनेस मानते हैं और रामस्वरूप जी अपनी बेटी को उच्च शिक्षा छिपाते हैं। क्या आप मानते हैं कि दोनों ही समान रूप से अपराधी हैं? अपने विचार लिखिए। तो इसका आंसर है, दोनों ही समान रूप से अपराधी हैं। गोपाल प्रसाद जी के लिए विवाह बिजनेस व्यापार धंधे की तरह है। विवाह की पवित्रता और उसका मूल्य उनके लिए सौदे से कम नहीं था। वो अपने बेटे का विवाह करवा कर एक ऐसी पुत्र वधू लाना चाहते थे जो उनके इशारों पर चले। वे सौदा करने से पहले उसकी जांच पड़ताल कर तसल्ली कर लेना चाहते थे कि सौदा सही भी है या नहीं। उनके लिए वस्तु और लड़की में कोई अंतर नहीं था। दूसरी तरफ रामस्वरूप जी अपनी पुत्री को उच्च शिक्षा प्राप्त करवाते हैं। उन्हें इस बात से गर्व भी है, परंतु उसके विवाह के लिए उनकी शिक्षा को छुपाने की कोशिश करते हैं। माना इन सब में उनकी मजबूरी है, परंतु ये तर्कसंगत नहीं लगता है कि ऐसे घर में अपनी शिक्षित लड़की कहाँ सौंपने को तैयार हो जाए जहाँ उनकी पुत्री वो उसकी शिक्षा का मोल ही न हो। इस तरह से स्वयं समाज को बदलना और बाद में अपने स्वार्थ हित या मजबूरी से उसकी संकीर्णता में शामिल होना पूर्ण रूप से गलत है और उस पर झूठ बोलना बिल्कुल तर्कसंगत नहीं लगता। 5 प्रश्न है, आपके लाडले बेटे की Reedh Ki Haddi भी है या नहीं? उमा इस कथन के माध्यम से शंकर की किन कमियों की ओर संकेत करना चाहती है? तो इसका आंसर है, इस कथन के माध्यम से उमा शंकर के निम्नलिखित कमियों की ओर ध्यान दिलाना चाहती है कि शंकर बिना रीढ़ की हड्डी के हैं, अर्थात व्यक्ति विहीन है।
उसका कोई निजी मत, स्थान या महत्व नहीं है। वो अपने पिता के इशारों पर ही ही करने वाला बेचारा जीव है। उसे जैसा कहा जाता है वैसा ही करता है। वो पिता की उचित अनुचित सभी बातों पर हाँ हाँ करता चलता है। ऐसा पति पति होने योग्य नहीं है। शंकर लड़कियों के पीछे लग लगाकर अपने रीढ़ की हड्डी तुड़वा बैठा है। उसका सरेआम अपमान हो चुका है, अतः वो अपमानित, लंपट और दुष्चरित्र है। उसका शरीर कमजोर है, उससे सीधा तन कर बैठा भी नहीं जाता, इसलिए वो विवाह के लिए योग्य नहीं है। 6 प्रश्न है, शंकर जैसे लड़के या उमा जैसी लड़की समाज को कैसे व्यक्तित्व की जरूरत है, तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो इसका आंसर, उमा जैसी लड़की ही समाज के लिए सही व्यक्तित्व है। वो निडर है, साहसी भी है। जहां एक और माता पिता का सम्मान रखते हुए वो गोपाल प्रसाद जी वो उनके लड़के शंकर के सम्मुख खड़ी हो जाती है, उनके कहने पर वो गीत भी गाती है, तो दूसरी तरफ निर्भयता पूर्वक गोपाल जी को उनकी कमियों का एहसास कराते हुए तनिक भी नहीं हिचकती। उसमें आत्मसम्मान की भावना है। उसी आत्मसम्मान के लिए वो अपना मुंह भी खोलती है। 7 प्रश्न है, Reedh Ki Haddi शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट कीजिए। तो इसका आंसर है, Reedh Ki Haddi एकांकी का शीर्षक सार्थक, सफल और व्यंग्यात्मक है। इस नाटक की मूल समस्या है वर का व्यक्तित्वहीन होना। यदि शंकर समझदार और व्यक्तित्व संपन्न युवक होता तो गोपाल प्रसाद की इतनी हिम्मत न होती कि वो दो सुशिक्षित वयस्कों के बीच बैठकर अपनी फोड़ बातें करे और अशिक्षा को प्रोत्साहन दे। कम पढ़ी लिखी बहुत चाहना गोपाल प्रसाद की जरूरत हो सकती है, शंकर की नहीं। अगर शंकर अपने पिता के रोबदाब के आगे यूं भी नहीं कर सकता, बल्कि उनकी हाँ में हाँ मिलाता है, तो उसकी कायरता है। उस कायरता को दिखाने के लिए उसे रीढ़ की हड्डी के बिना दिखाया गया है। इस प्रकार Reedh Ki Haddi व्यंग्यात्मक, संकेतपूर्ण, सार्थक और सफल शीर्षक है। एक अच्छे शीर्षक में जिज्ञासा होनी चाहिए जो पाठक को आतुर कर दे। यह शीर्षक जिज्ञासा दूर करने वाला है। 8 प्रश्न है, कथा वस्तु के आधार पर आप किसे एकांकी का मुख्य पात्र मानते हैं और क्यों? तो इसका आंसर है, कथा वस्तु के आधार पर तो हमें उमा ही इस एकांकी के मुख्य पात्र लगती है। पूरी एकांकी ही उमा के इर्द गिर्द घूमती है। लेखक समाज की सड़ी गली मानसिकता को उमा के माध्यम से व्यक्त करना चाहते हैं।
उनका सशक्त व्यक्तित्व के सारे पात्रों पर भारी पड़ता हुआ दिखाई देता है। उसके समक्ष कोई भी ठहरता नहीं है। जिस स्वाभिमान से वो अपने पक्ष को शंकर, गोपाल प्रसाद वो राम स्वरूप के आगे रखती है, सबके होंठ सिल जाते हैं और कथा का प्रयोजन समाज में महिलाओं को अपने अधिकारों व सम्मान के प्रति जागरूक करना सिद्ध हो जाता है। 9 प्रश्न है, एकांकी के आधार पर रामस्वरूप और गोपाल प्रसाद के चरित्रिक विशेषता बताइए। तो इसका आंसर है रामस्वरूप जी और गोपाल प्रसाद जी के चरित्रिक विशेषता इस प्रकार है। पहला, रामस्वरूप के बारे में। रामस्वरूप एक स्वतंत्र प्रिय व्यक्ति हैं। वे औरतों की शिक्षा के पक्षपाती हैं, इसलिए अपनी पुत्री को भी पुत्र के समान ही उच्च शिक्षा दिलवाते हैं। वो एक स्नेही पिता है। रामस्वरूप जी अपनी पुत्री से बड़ा स्नेह करते हैं, यानी प्रेम करते हैं, इसलिए उसके भविष्य की चिंता उन्हें सताती रहती है और इसी कारणवश वो अपनी पुत्री की शिक्षा भी लड़के वाले के आगे छिपा जाते हैं। रामस्वरूप जी समझदार व्यक्ति हैं। वे कई जगह गोपाल प्रसाद जी की गलत बातों का जवाब भी समझदारी पूर्वक देते हैं। सेकंड है गोपाल प्रसाद जी। तो गोपाल प्रसाद जी एक रूपदार व्यक्तित्व के स्वामी हैं। वकालत में होने के कारण अभिमान उनके व्यक्तित्व से टपकता है। गोपाल जी एक हंसमुख प्रवृत्ति के इंसान है। बात बात पर मजाक करना उनका स्वभाव है। गोपाल प्रसाद जी एक चतुर व्यक्ति हैं, इसलिए अपने बीमार व चरित्रहीन बेटे के लिए कम पढ़ी लिखी लड़की चाहते हैं ताकि वो कभी उसके सम्मुख आवाज ना उठा सके। 3 प्रश्न है, इस एकांकी का क्या उद्देश्य है, लिखिए। तो इसका आंसर है, Reedh Ki Haddi एकांकी का उद्देश्य है समाज के लोगों की दोहरी मानसिकता सबके सामने लाना, लड़कियों के विवाह में आने वाली समस्याओं की ओर समाज का ध्यान खींचना तथा युवाओं द्वारा अपनी शिक्षा और चरित्र की मजबूती का ध्यान न रखना। एकांकी में गोपाल प्रसाद और उनका बेटा शंकर जैसे लोग हैं जो उच्च शिक्षित होकर भी कम पढ़ी लिखी बहू चाहते हैं और स्त्रियों की समानता का दर्जा नहीं देना चाहते हैं। उमा को देखने आए लड़के वाले उसे वस्तु की तरह देखते हैं और अप्रत्यक्ष रूप से दहेज की मांग करते हैं। इसके अलावा शंकर जैसी युवक का अपनी पढ़ाई पर ध्यान न देना तथा उसकी चरित्रिक दुर्बलता की ओर ध्यान आकर्षित करना इस एकांकी का उद्देश्य है। 11 क्वेश्चन है, समाज में महिलाओं को उचित गरिमा दिलवाने हेतु आप कौन कौन से प्रयास कर सकते हैं?
तो इसका आंसर है, हम उनको गरिमा दिलाने हेतु निम्नलिखित प्रयास कर सकते हैं। पहला है, उनकी शिक्षा के हेतु कार्य कर सकते हैं ताकि समाज में वो सर उठाकर अपना जीवन व्यतीत कर सके। सेकेंड है, उनको उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करा सकते हैं ताकि वो अपना शोषण होने से स्वयं को बचा सके। थर्ड है, समाज में महिला को सम्मान भागीदारी दिलवाने के लिए प्रयत्न कर सकते हैं। फोर है, लड़कियों का विवाह बिना दहेज के, मतलब बिना दहेज लिए वो दिए हो, इस विषय पर कार्य कर सकते हैं। प्रश्न है, उमा के शिक्षा के विषय में प्रेमा और राम स्वरूप जी के विचार किस तरह अलग थे? इनमें से किसके विचार आप उचित मानते हैं और क्यों? तो इसका आंसर है, उमा के शिक्षा के विषय में प्रेमा और राम स्वरूप के विचार अलग अलग थे। प्रेमा चाहती थी कि उमा इंटर तक ही, मतलब उमा को इंटर तक ही पढ़ाया जाए, जबकि राम स्वरूप जी उस शिक्षा के समर्थक थे। उन्होंने अपनी बेटी को कॉलेज में पढ़ाकर बीए करवाया। मुझे उनमें से रामस्वरूप जी के विचार अधिक उचित लगते हैं, क्योंकि शिक्षा से व्यक्ति का विकास होता है। उस शिक्षा पाकर व्यक्ति अपने पैरों पर खड़ा होता है, उसमें साहस आता है जिससे वो अपनी बात उचित ढंग से कह सकता है। शिक्षा स्त्री पुरुष के बीच समानता लाने में सहायक होती है। इसके अलावा रामस्वरूप जी के विचार से स्त्रियां समाज में उचित सम्मान एवं गरिमा पाने की पात्र बनती हैं। मतलब रामस्वरूप जी के विचार से स्त्रियों में समाज में उचित सम्मान एवं गरिमा पाने की हकदार बनती हैं। सेकंड प्रश्न है, गोपाल प्रसाद जी को ऐसा क्यों चाहते थे कि उनकी बहू ज्यादा से ज्यादा 10वीं ही पास हो? इसका आंसर है, गोपाल प्रसाद जी स्वयं उच्च शिक्षित थे। वे वकालत के पेशे से जुड़े थे। उनका बेटा शंकर मेडिकल की पढ़ाई कर रहा था। इसके बाद भी वे चाहते थे कि उनकी बहू ज्यादा से ज्यादा 10वीं ही पास हो। उनकी ऐसी चाहत के पीछे यह सोच रही होगी कि उच्च शिक्षा प्राप्त लड़कियां अधिक जागरूक होती हैं, इससे वे अपने अधिकार के प्रति सजग होती हैं, उनमें सोचने समझने और निर्णय लेने की क्षमता बढ़ जाती है। ऐसी लड़कियों को बहू बनाने से उन पर अत्याचार नहीं किया जा सकता, उन्हें डराया नहीं जा सकता और अपने ऊपर हुए अत्याचार पर मुंह बंद नहीं रखती है। प्रश्न है, यदि उमा की स्थिति कम पढ़ी लिखी लड़कियों जैसी होती तो एकांकी का अंत किस तरह अलग होता? तो इसका आंसर है, एकांकी की प्रमुख नारी पात्र उमा यदि बीए पास और सुशिक्षित ना होती और उसकी स्थिति कम पढ़ी लिखी लड़कियों सी होती तो सादगीपूर्ण जीवन जीने के बजाय अपनी माँ के कहने पर सज धज कर गोपाल प्रसाद और शंकर के सामने आती।
गोपाल प्रसाद और शंकर उससे अपनी मर्जी से तरह तरह के सवाल करते और वो सिर झुकाए उत्तर देने की विवश रहती। वो शंकर के चरित्रिक कमजोरी जानते हुए भी खामोश रहती और अपनी बातें दृष्टा एवं साहस से न कह पाती। गोपाल प्रसाद और शंकर को तो ऐसी ही लड़की चाहिए थी। वे उमा को पसंद कर लेते, तब एकांकी का अंत सुखद होता और सब खुश रहते। प्रश्न है, लड़कियों की शिक्षा और खूबसूरती के बारे में गोपाल प्रसाद के विचार किस तरह अलग थे? Reedh Ki Haddi नामक पाठ के आधार पर लिखिए। तो इसका आंसर है, गोपाल प्रसाद पढ़े लिखे सुशिक्षित वकील थे। उनका बेटा मेडिकल की पढ़ाई कर रहा था, परंतु लड़कियों की शिक्षा के बारे में उनका विचार यह था कि लड़कियों को अधिक पढ़ा लिखा नहीं होना चाहिए। पढ़ाई लिखाई तो मर्दों के लिए बनी चीज है। इसके विपरीत वे स्त्री के लिए खूबसूरती आवश्यक मानते हैं। यह खूबसूरती चाहे स्वाभाविक हो या कृत्रिम, पर नारी के लिए आवश्यक है। इस बारे में पुरुष एक बार तो मान भी जाते हैं, पर स्त्रियां वो कभी भी मानने को तैयार नहीं होती कि वे खूबसूरत न दिखे। इस तरह लड़कियों की शिक्षा और उनकी खूबसूरती के बारे में गोपाल प्रसाद के विचार परस्पर विरोधी है। प्रश्न है, गोपाल प्रसाद और शंकर के सामने गीत गाती उमा ने अपना गीत अधूरा क्यों छोड़ दिया? तो इसका आंसर है, गोपाल प्रसाद अपने पुत्र शंकर के साथ उसके विवाह के लिए उमा को देखने आए थे। उमा अपने पिता रामस्वरूप के कहने पर मीरा का पद मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई तालीनता से गा रही थी। अचानक उमा की दृष्टि ऊपर उठी। उसने शंकर को देखा और पहचान लिया कि यह वो शंकर है जो लड़कियों के हॉस्टल में आगे पीछे घूमता था। वह नौकरानी द्वारा पकड़े जाने पर उसके यानी उसने नौकरानी के पैरों पकड़कर अपना मुंह छिपाकर भाग लिया था। ऐसे चरित्रहीन लड़के के सामने से उसका आत्मसम्मान रोक रहा था और उसने अपने पिता मतलब उसने अपना गीत अधूरा छोड़ दिया।
आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें या फिर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।